इस एपिसोड की शुरुआत में दो क्यूंग से बचने के लिए जंग दोही को किस करता है। जब दो क्यू कर्टन हटाता है, तब वो दोही और जंग का चेहरा को नहीं देख पाता है और वो वहाँ से कोई कपल्स किस कर रहा है समझकर वहाँ से चला जाता है। उसका जाने के बाद जंग दोही से बताता है, मैं तो उससे बचने के लिए किस किया था कहता है। इसके बाद दोनों फोटो रूम से बाहर आते हैं और वो दोनों दो क्यू को ढूँढने लगते हैं, लेकिन दो क्यू वहाँ पर नहीं होता है। उसे देखकर दोही पूछती है, लेकिन दो क्यू अचानक से ऐसे कैसे जा सकता है? कहकर लॉकर को चेक करने के लिए जाती है। जंग दोही को किस किए हुए फोटो को चेक कर कर ब्लश करने लगता है और वो उस फोटो को छुपाने लगता है। इसके बाद एक लेडी आकर दोही और जंग से तुम लोग क्या ढूंढ रहे हो कहकर पूछने लगती है। तभी जंग वो लेडी को देखकर तुम वही अरबिक वुमेन हो ना कहकर पूछने लगता है। इसके बाद वो लेडी जंग से वियर्ड बातें करने लगती है, लेकिन जंग को उसकी बात समझ में नहीं आता है और वो दोही को लेकर वहाँ से जाने लगता है। इसके बाद दोही जल्दी से दो क्यू को ढूँढने लगती है, लेकिन दो क्यू उसे नहीं मिलता है। तभी जंग दोही की हाथ को पकड़कर उसका पावर टेस्ट करने के लिए जाता है। तभी उसका पावर वर्क होने लगता है। तभी जंग कहता है, मेरी पावर्स तो ठीक है, लेकिन उस वक्त मेरी पावर्स वर्क क्यों नहीं हुआ था? इसके बाद वो दोनों दो क्यू को कार में जाते हुए देखते हैं और वो दोनों चुप कर देखने लगते हैं। फिर हम दो क्यू का माँ को देखते हैं जो मेडिटेशन कर रही होती है। तभी वह दो क्यू आता है। तभी दो क्यू का माँ मुझे तुमसे कुछ बात करनी है कहने लगती है। इसके बाद वो दोनों बैठकर बातें करने लगते हैं। जहाँ पर दो क्यू का माँ, क्या तुम अब साइकेट्रिक से मिलने के लिए जा रहे हो? दो क्यू कहता है, नहीं, मैं थेरेपी से थक चुका हूँ और तो और मैं बिजी हूँ। तभी माँ कहती है, पापा ने पूछे थे कि तुम आजकल क्या कर रहे हो, तो मैंने कहा मुझे कुछ नहीं पता है। तभी दो क्यू अपने माँ से बताता है, आप बस ऐसे ही बर्ताव करते रहो, उसे कुछ पता चलना नहीं चाहिए। और तो और वो उसका माँ को इन्फॉर्म करता है, आज से उसके लिए साइकेट्रिक्स का अपॉइंटमेंट को बंद करो क्योंकि मैं खुद ख्याल रख सकता हूँ, कहकर वहाँ से जाने लगता है। यहीं पर दो क्यू का माँ परेशान हो जाती है। फिर हम जंग और दोही को देखते हैं, जहाँ पर जंग दोही का हाथ को पकड़कर उसका पावर को टेस्ट कर रहा होता है। तभी वो दोही से मेरी पावर लूज होने का वजह तुम हो कहने लगता है और वो कहता है, जिस दिन से तुम मुझे मिली हो उस दिन से उसका पावर कम हो चुका है। पहली बार जब वो दोनों कार से टकराने ही वाले थे और वो पानी में गिरे थे और टैटू भी ट्रांसफ़र हुआ था, उस टाइम में भी उसका पावर फ्लिकर हो रहा था। दूसरी बार जब वो दोनों फोटो ले रहे थे तब उसका टैटू फ्लिकर हो रहा था और वर्क नहीं हो रहा था। तो वो दोही से कहता है, ये सब प्रॉब्लम तुम्हारे वजह से हो रहा है। तभी दोही कहती है, अगर प्रॉब्लम हो रहा है तो मुझसे नहीं हो रहा है बल्कि तुम्हारे वजह से हो रहा है। और वो कहने लगती है, आज ही तुम्हारा टैटू फ्लिकर हो रहा था। तभी वो दोनों किसके बारे में सोचकर ऑकवर्ड फील करते हैं। फिर हम सेक्युन को देखते हैं जो सनोल थिएटर का कुछ फोटोज को देख रहा होता है। यहीं पर वो जंग का फोटो को देखता है और वो शौक होता है। फिर हम बटलर को देखते हैं जो जंग का लगेज लेकर दोही के घर के ओर जाता है। तभी आगे से दोही की सेक्रेटरी शिन आती है। यहीं पर वो लगेज को देख, इतनी सारी सूटकेस को तुम यहाँ क्यों लेकर आई हो कहकर पूछती है। तभी बटलर कहता है, गाड़ी में और भी सूटकेस है और जंग का और आइटम से कहकर लेकर जाने के लिए जाता है। इसे देखकर शिन शॉक हो जाती है। फिर हम जंग को देखते हैं जो दोही का घर में होता है और वो उसका सब चीज़ों को दोही का घर में शिफ्ट कर रहा होता है। इतनी सारे आइटम को देखकर दोही जंग से पूछती है, ये सब क्या है? जंग कहता है, ये मेरा छोटा सा कलेक्शन है। तभी शिन जंग से कहती है, क्या ये तुम्हारे लिए चोटी है? तभी दोही कहती है, मुझे लगता है एंटायर सन वुल्फ फाउंडेशन यहाँ शिफ्ट हो रहा है। इसे सुनकर जंग, क्योंकि मैं और सन वुल्फ एक ही जैसे हैं। तभी वहाँ बटलर जंग का सूटकेस लेकर आता है और वो जंग से पूछता है, मैं इसे कहाँ रखूं? तभी जंग, तुम इसे दोही के रूम में रखो कहने लगता है। इसे सुनकर दोही चिल्लाते हुए, तुम उसे मेरी रूम में नहीं रख सकते हो। तभी सब लोग डर जाते हैं। तभी दोही अच्छे से जंग से पूछती है, क्या मैं तुमसे कुछ बात कर सकती हूँ? कहकर उसे रूम में बुलाकर बातें करती है और वो कहती है, तुम मेरे साथ अकेले रहने के लिए आए थे तो तुम उस अननेसेसरी थिंग्स को यहाँ से लेकर जाओ। लेकिन जंग नहीं मानता है। यहीं पर दोनों झगड़ा करने लगते हैं। आखिर में दोही जंग का आइटम्स को बाहर डालकर उसे जाने के लिए कहती है। तभी जंग दोही से एक ग्लास कॉफ़ी मांगता है। दोही दे देती है। इसे बटलर देकर जंग का पास आकर बताता है, अब आप शादीशुदा लग रहे हो। तभी जंग पूछता है, शादी हुआ तो ऐसा होता है, क्या मैं मेरी आइटम्स को घर में नहीं रख सकता हूँ क्या?
बटलर कहता है, मुझे नहीं पता है, मुझे शादी नहीं हुआ है। तभी जंग कहता है, तो तुम्हें शादी ही ना हो। इसे सुनकर बटलर को गुस्सा आ जाता है और वो जानबूझकर जंग का कॉफी में कासता है। तभी जंग बटलर से कहता है, तुम्हें पता है मुझे एक कॉफी कितनी मुश्किल से मिला है और तुम अब इसे खराब किए हो। फिर हम दोही को देखते हैं जो जंग को लेकर परेशानी में होती है। तभी शिन कहती, हर मैरिज में ऐसा ही होता है। तभी दोही कहती है, आप तो ऐसे बात कर रहे हो जैसे आपका शादी हो चुका है। शिन कहती है, मुझे फाइव इयर्स बैक शादी हुआ था, लेकिन इसके बाद हमारा डिवोर्स हो चुका है। इसे सुनकर दोही शॉक हो जाती है। फिर हम जंग को देखते हैं जिसका सब आइटम्स को गाड़ी में बटलर और कुछ वर्कर्स लोड कर रहे होते हैं। तभी जंग को दोही की कॉल आती है और वो जंग से, क्या तुम घर नहीं आ रहे हो, कहकर पूछने लगती है। तभी जंग कहता है, तुमने ही कही थी ना मुझे जाने के लिए, कहकर कॉल को कट करता है। जंग का ये हरकत को देखकर दोही अपने आप से कहती है, क्या ये सच में जा रहा है? तो मैं उसे भी सबक सिखाती हूँ और मैं भी उसका कॉल को नहीं उठाने वाली हूँ। तभी दोही की नज़र जंग का एक बॉक्स के ऊपर पड़ती है जिसे जंग भूलकर वहां रखा था। फिर हम जंग को देखते हैं। यहीं पर बटलर जंग से कहता है, हम गायन को गायब है, आपके मैरिज के बारे में सुनने के बाद वो मिसिंग है और तो और कल प्रेस कॉन्फ्रेंस है और वो उसकी रिहर्सल को भी स्किप कर रही है, तो आप उसके पास जाकर बात कर सकते हो क्या, कहकर पूछने लगता है। जंग कहता है, मैं क्यों बात करूं? बटलर कहता है, क्योंकि उसे लगता है आप उसे चीट कर रहे हो। तभी जंग कहता है, अगर वो नहीं आई तो प्रोग्राम को कैंसिल कर दो। बटलर कहता है, लेकिन ऐसे कैसे हो सकता है? जंग उसे वहां से जाने के लिए कहता है। इसके बाद हम दोही को देखते हैं जो जंग का बॉक्स को ओपन कर कर देख रही होती है। तभी उसे सीक्यून का कॉल आता है और वो कहता है, मुझे तुमसे जंग के बारे में कुछ बात करना है। फिर हम जंग को देखते हैं जो दोही का कॉल के लिए इंतजार करते हुए कार में ही सोता है। तभी दोही का घर में सेक्यून आता है। यहीं पर वो शिन को देखकर, मुझे नहीं पता था कि आप यहाँ होंगे। शिन कहती है, क्योंकि जंग यहाँ आने वाला है इसीलिए मैं यहाँ आई हूँ। यहीं पर सेक्यून सैड होता है। इसके बाद सेक्यून और दोही स्टडी रूम में जाकर बात करने लगते हैं। यहीं पर सेक्यून जंग का कुछ बॉक्स को देकर दोही से, क्या सच में जंग यहाँ आने वाला है, कहकर पूछता है। दोही कहती है, ये सब हम गॉसिप को रोकने के लिए कर रहे हैं। यहीं पर सेक्युन दोही से तुम जंग के बारे में क्या जानते हो कहकर पूछने लगता है। दोही कहती है, क्या तुम उसका फैमिली बैकग्राउंड के बारे में पूछ रहे हो? तभी सेक्युन जंग का वही फोटो को दिखाकर कहता है, ये सन होल थिएटर का 1977 का सेरेमनी का फोटो है कहकर उस फोटो में जंग का फोटो को दिखाता है। तभी दोही डर जाती है कि सेक्युन को जंग के बारे में पता चला तो क्या हो जाएगा, और वो उसे सोचकर कहने लगती है, ये जंग का ग्रैंडफादर है। और वो कहती है, दोनों एक जैसे ही दिखते हैं। फिर हम जंग को देखते हैं जो मोबाइल में दोही और उसका मैरिज का न्यूज़ को देख रहा होता है, लेकिन उसे नेटवर्क नहीं मिल रहा होता है, तो मोबाइल को ऊपर करता है। तभी सेक्युन जंग को देखकर उसका पास आता है और वो मुझे तुमसे कुछ पूछना है तो हम ड्रिंक्स करते हुए बात करेंगे कहने लगता है, लेकिन जंग मना कर देता है। तभी सेक्युन जंग से, क्या तुम्हें सच में नहीं जानना है मैं और दोही क्या बात कर रहे थे? तभी जंग सेक्युन के साथ जाने के लिए मान जाता है। फिर हम सेक्युन और जंग को पीते हुए देखते हैं, जहाँ पर सेक्युन जंग से कहता है, वैसे मुझे लगता है तुम और दोही मुझसे कुछ बात छुपा रहे हो। जंग कहता है, क्योंकि मेरी और दोही का स्पेशल रिलेशनशिप है कहकर पीने लगता है। जंग को देखकर सेक्युन कहने लगता है, मुझे लगता है तुम ह्यूमन नहीं हो। इसे सुनकर जंग कांसने लगता है और वो कहता है, मैं ह्यूमन हूँ। तभी सेक्युन पूछता है, क्या तुम वैम्पायर हो? इसे सुनकर जंग को गुस्सा आता है और वो कहता है, मुझे उस मस्किटो से कंपेयर मत करो। सेक्युन जंग को घूर कर देख रहा होता है और वो कहता है, मुझे तुम्हें देखकर डाउट हो रहा है। जंग कहता है, ऐसा कुछ नहीं है, तुम बस मुझे हेट करते हो, इसीलिए तुम्हें मुझसे शक हो रहा है। तभी सेक्युन कहता है, ये बात भी सच है, तो मैं तुम्हारे ऊपर एक नज़र रखूँगा। अगर मुझे पता चला कि तुम दोही को हार्म करने के लिए आए हो तो मैं तुम्हें ऐसा नहीं छोड़ूंगा। जंग पूछता है, तो तुम क्या करोगे? सेक्युन कहता है, मैं तुम्हारे सीक्रेट के बारे में पता कर कर दुनिया के सामने तुम्हें रिवील कर दूंगा। जंग कहता है, मुझे डर नहीं है और तुम ऐसे डराते वक्त भी बुरे दिखते हो कहने लगता है। तभी सेक्युन कहता है, मैं आज से परेशान करना शुरू कर दूंगा, इसके वजह से तुम्हारी आराम का ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगा। जैसे कि एक टर्माइट धीरे धीरे कर कर उड़कर घर को बर्बाद करता है। तभी जंग वहाँ से जाते वक्त इसका कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं कंक्रीट से बनाता हूँ, कहकर वहाँ से जाने लगता है। फिर हम गायन को देखते हैं, जो ज़्यादा ड्रिंक्स कर कर आ रही होती है और वो वहीं पर ही गिर जाती है। तभी वो अपनी बचपन के बारे में सोचने लगती है, जहाँ पर उसकी पापा ड्रिंक्स कर कर उसे मारने के लिए जाते हैं। पापा से बचने के लिए गायंग एक जगह पर छुप जाती है, फिर भी उसके पापा उसे ढूंढ लेते हैं। तभी वहाँ जंग आता है और वो उसके पापा के पास आकर, तुम मुझे दस साल पहले हंड्रेड मिलियन के लिए तुम्हारे सोल को भेजे थे, तो मैं आज मेरा डेप्थ को कलेक्ट करने के लिए आया हूँ, कहने लगता है। लेकिन गायन के पापा इसे नहीं मानते हैं। तभी जंग उसे कॉन्ट्रैक्ट पेपर को दिखाने लगता है। तभी गायंग के पापा जंग को मारने का धमकी देते हैं, लेकिन जंग चुटकी बजाता है। तभी गायंग का पापा मर जाते हैं। तभी वो कॉन्ट्रैक्ट पेपर भी जल जाता है। इसके बाद जंग वहाँ से जाने लगता है। तभी गायंग उसके पास आकर क्या आप एंजल हो कहकर पूछने लगती है। जंग कहता है, नहीं, मैं एक डीमोन हूँ, कहकर जाने लगता है। तभी गायंग फिर से जंग को रोककर मुझे भी आपके साथ लेकर जाओ कहती है। जंग कहता है, नहीं, मैं बच्चे से डील नहीं करता हूँ। गायंग कहती है, अगर डील नहीं करोगे तो कोई बात नहीं, मैं कुकिंग और लॉन्ड्री करने में अच्छी हूँ। तभी जंग इसका कोई ज़रूरत नहीं है कहकर वहाँ से जाने लगता है। तभी गायंग कहती है, मैं आपको एक दिन ढूंढकर आपके पास आ जाऊंगी। ये सबको याद कर कर गायंग सैड हो जाती है। तभी एक आदमी गायंग के पास आकर उस उसे मिसबिहेव करने लगता है। तब तभी गायंग उसे मारती है। तभी वो आदमी को गुस्सा आता है और वो गायंग को मारने के लिए जाता है। तभी वहाँ जंग आकर उस आदमी को गायंग को थप्पड़ मारने से रोकता है। तभी गायंग जंग को देखकर मुझे पता है कि आप मुझे सेव करने के लिए आओगे। इसके बाद बटलर गायंग को घर लेकर जाता है और वो उसे सुलाता है। तभी जंग बटलर से कहता है, सेक्युन मेरा पीछा पड़ चुका है। तभी बटलर कहता है, मैंने आपको कहा था अगर आप दोही से शादी किए तो इसके वजह से बहुत सारे लोगों का दिल टूट जाएगा। इसके बाद जंग उसका कैबिन में जाकर डॉक्यूमेंट्स को साइन करने लगता है। तभी जंग बटलर से आज मेरा टैटू फिर से एक बार फ्लिकर हो रहा है कहने लगता है। सडनली मेरे पावर्स वर्क होना बंद हो चुका है, लेकिन मैं फिर से एक बार ट्राई किया, इसके बाद मेरे पावर फिर से वर्क होना शुरू हुआ है। तभी बटलर कहता है, मुझे लगता है ये सब बैड कनेक्शन के वजह से हो रहा है।
तभी जंग कहता है, आज मुझे वही सपना फिर से आया था, कहकर सपने के बारे में सोचने लगता है। तभी बटलर कहता है, तो इसका मतलब आप ह्यूमन बन रहे हो और आपको आपके मेमोरीज रिटर्न याद आ रहा है, क्योंकि आप ज़्यादा टाइम पावर से दूर रहे हो, इसीलिए। तभी जंग कहता है, तुम सही कह रहे हो और मैं आजकल अनरीजनेबल हो रहा हूँ और तो और अननेसेसरी इमोशनल फील कर रहा हूँ। तभी बटलर पूछता है, कैसा इमोशनल आप फील कर रहे हो? जंग कहता है, जैसे कि गिल्ट, और वो लव के बारे में कहने वाला होता है, लेकिन वो आधे से रोकता है और वो वहाँ से उठकर परेशान में इधर उधर जाने लगता है और वो बटलर से कहता है, जब मुझे मेरे पावर्स वापस आ जाएंगे तब सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा। फिर हम सेक्युन को देखते हैं जो सन ओल फाउंडेशन के बाहर खड़े होकर देख रहा होता है। इसके बाद हम ओ किलर को देखते हैं जो जंग का लाइब्रेरी में रात में छुपते हुए जाकर जंग का डेस्क के नीचे कुछ चिपकाता है और वो लाइब्रेरी में एक बुक को देखने लगता है। फिर हम जंग को देखते हैं जो दोही के घर में छुप कर जाता है। तभी दोही लाइट्स को ऑन करती है। दोही को देखकर जंग डर जाता है और वो दोही से पूछता है, तुम क्यों अब तक सोई नहीं हो? दोही कहती है, मैं कैसे सो सकती हूँ जबकि मुझे पता ना हो कि तुम कहाँ हो। तभी जंग खुश होकर तुम मेरे लिए वरी हो रही हो ना, कहकर पूछने लगता है। दोही कहती है, ह्यूमंस ऐसे ही होते हैं, अगर उनके डॉग्स भी घर नहीं आया है तो वो लोग वरी होते हैं, कहकर सोने के लिए जाती है। तभी जंग दोही को रोककर मुझे थोड़ी पावर चाहिए कहता है। इसके बाद जंग दोही का हाथ को पकड़कर सो जाता है। तभी दोही पूछती है, क्या तुम्हें लगता है ऐसे करने से तुम्हारा पावर फ्लिकरिंग होना बंद हो जाएगा? ये सब इसीलिए हो रहा है क्योंकि तुम्हारा न्यू डीलिंग का टाइम हो रहा है, इसीलिए। तभी जंग कहता है, अगर ऐसा हुआ तो मुझे पता चल ही जाता। इसके बाद जंग दोही को सोने के लिए कहता है। दोही कहती है, अगर मेरे पास कोई और हो तो मुझे नींद नहीं आती है, तो तुम सो जाओ कहती है। जंग कहता है, डेमोन नहीं सो सकते हैं। फिर हम सुबह का सीन को देखते हैं जहाँ पर दोनों सो रहे होते हैं। तभी जंग नींद से उठता है और वो दोही को देखते ही रह जाता है। जब दोही नींद से उठने ही वाली होती है तभी जंग सोने की जैसे एक्टिंग करने लगता है। यहीं पर दोही जंग को देख रही होती है।
तभी जंग उठता है। यहीं पर दोनों एक दूसरे को देखने लगते हैं। तभी दोही को शिन का कॉल आती है और वो कहती है, यहीं पर प्रॉब्लम हो चुका है। यहीं पर हम एक न्यूज़ को देखते हैं, जहाँ पर एंकर कह रही होती है कि चेयरवुमैन जो की डेथ के वजह से दोही को बेनिफिट हो रहा है, क्योंकि चेयरवुमैन जो उसकी बेटे और बेटी को इग्नोर कर कर एक यंग लड़की को क्यों दिए हैं, ये सब के बारे में न्यूज़ एंकर पूछ रहे होते हैं और वो यहाँ चेयरवुमैन का मर्डर दोही ने की है कहने लगते हैं। ये न्यूज़ सब लोग देखकर दोही को हेट करने लगते हैं। फिर हम ऑफिस का सीन को देखते हैं, जहाँ पर दोही की एम्प्लॉय उस फेक न्यूज़ को देखकर उसके ऊपर एक्शन लेने के लिए कह रहे होते हैं। फिर शीन, दोही, जंग और सेक्युन से उस आर्टिकल के बारे में बता रही होती है। तभी दोही पूछती है, मिस्टर ली वेडिंग के दिन में ऐसा क्या सुने थे? तभी हम एक फ्लैशबैक को देखते हैं, जहाँ पर नो सुहान अपने भाई सुखमिन से तुम कब वो स्टोरी को ब्रेक करने वाले हो कहकर पूछती है। तभी सुखमिन कहता है, आज उसकी हैप्पी डे है तो उसे एंजॉय करने दो। ये सब बात को मिस्टर ली सुन रहा होता है। ये सबको बताकर दो ही मिस्टर ली ने सोचे थे कि वो लोग सरप्राइज गिफ्ट के बारे में बात कर रहे हैं, बल्कि वो दोनों मुझे सबके सामने नीचे दिखाने की प्लान कर रहे थे ताकि मैं चेयरपर्सन नहीं बन सकूं। और वो शिन से लीगल मीटिंग जाने के लिए कहती है। तभी शिन वहाँ से मीटिंग पर जा रही होती है। तभी सेक्युन दो ही से मैं आंटी जू के साथ क्लोज था तो मैं इसके बारे में लीगल एक्शन लेता हूँ। तभी जंग कहता है, नहीं, हम पहले वो रूमर स्प्रेड किए हुए पर्सन से बात करेंगे। तभी सेक्युन कहता है, ये इतना इजी नहीं है। तभी दोही सेक्युन से, हमें थोड़ा टाइम दो, हम दोनों देखेंगे कि हम क्या कर सकते हैं। तभी सेक्युन वहाँ से सैड होकर बाहर जाता है। अंदर दोही और जंग कुछ प्लान कर रहे होते हैं। तभी शिन दोही और जंग को मिलने के लिए जाती है, लेकिन वो दोनों वहीं पर नहीं होते हैं और वो सेक्युन से एक बात को कहती है। तभी सेक्युन कैबिन के अंदर जाकर देखता है, जहाँ पर दोही और जंग नहीं होते हैं। इसे देखकर सेक्युन शॉक हो जाता है। फिर हम सुखमिन को देखते हैं, जो बर्ड्स को शूट कर रहा होता है। तभी वहाँ जंग और दोही आते हैं। दोही जंग से, तुम यहीं पर ही रहो, मैं सुखमिन से बात करती हूँ कहकर उसका पास जाकर सुखमिन से कहती है, आपने मुझे वेडिंग गिफ्ट भेजे थे जिसे मैं डिज़र्व नहीं करती हूँ। सुखमिन कहता है, सच बाहर आने से कोई नहीं रोक सकते हैं, और तो और तुम उस गिफ्ट को डिज़र्व करती हो।
दोही कहती है, चैरुमन जू कह रही थी वो एक शैतान को जन्म दिए है, तो मैं गेस करती हूँ एक मदर को उसके बच्चे के बारे में सबसे ज़्यादा पता है और आपका दिमाग को ठीक करने के लिए आपको जेल में भी डाली थी, लेकिन वो उसमें भी फेल हुई थी। और वो सुखमिन को ब्लैकमेल कर कर उसे पास्ट के बारे में पूछने लगती है कि तुम उस दिन कार में किसी का मर्डर किए थे ना, वो तुम नशे के वजह से किए थे ना या जानबूझकर किए थे। तभी सुखमिन अपने गन को दोही के ऊपर निशान करता है। इसे देखकर दोही हंसने लगती है और वो वहाँ से जाने लगती है। तभी सुखमिन दोही को डराने के लिए ऊपर शूट करता है। यहीं पर दोही डर जाती है। तभी वहाँ जंग आता है और वो दोही से क्या तुम ठीक हो कहकर पूछने लगता है। तभी सुखमिन दोही से तुम थोड़ा केयरफुल रहो और वो इनडायरेक्टली दोही से बताता है क्या पता मेरे जैसे एक बैड आदमी आकर तुम्हें मारेगा। तभी दोही कहती है तुम इतना डरपोक हो, मेरे पीठ पीछे मुझे शूट करने के बात करते हो। तभी सुखमिन कहता है तो इसे ही वार कहते हैं। और वो जंग से कहता है तुम दोही का फेक हस्बैंड हो तो तुम्हें उसकी बॉडीगार्ड बनकर प्रोटेक्ट करना चाहिए। इसके बाद दोही और जंग वहाँ से जाने लगते हैं। फिर हम वो फेक न्यूज़ स्प्रेड करने वाला आदमी को देखते हैं जो लाइव में आकर फिर से दोही के बारे में फेक न्यूज़ बता रहा होता है। तभी उसका कंप्यूटर वर्क नहीं होता है। तभी पीछे से जंग आकर क्या हुआ कहकर पूछता है। जब वो पीछे मुड़ता है तब जंग को देखकर वो डर जाता है। तभी दोही तुम्हें इसीलिए कितना पैसा मिल रहा है कहकर पूछती है, लेकिन वो आदमी बताने से मना करता है। तभी दोही मुझे पता है तुम्हें कौन इस काम में रखा है। तभी वो आदमी कहता है मुझे नहीं पता, मुझे पैसा को बिटकॉइन में पे करते हैं। दोही कहती है मुझे नहीं पता था कि वो इतना केयरलेस हो जाएगा। इसे सुनकर वो आदमी क्या आप सुखमिन के बारे में बात कर रहे हो कहकर पूछता है। तभी जंग उस आदमी से तुम्हारा विश क्या है और तुम ये सब क्यों कर रहे हो कहकर पूछता है। तभी वो आदमी मुझे फेमस और रिच होना है। तभी जंग मैं तुम्हारा ये विश को पूरी करता हूँ कहकर दोही का हाथ को पकड़ता है और वो चुटकी बजाता है। तभी वो आदमी एक जगह में होता है और वो जंग और दोही से हम कहाँ है कहकर पूछता है। तभी जंग कहता है हम अब एक बैंक में हैं। तभी वो आदमी को पता चलता है कि वो पैसा के ऊपर बैठा है और वो जल्दी से उठकर पैसों को देखने लगता है। वो जंग से पूछता है क्या आप मैजिशियन हो?
तभी जंग कहता है, अब तुम्हारे पास बहुत पैसा है तो तुम अब फेमस भी हो जाओगे। तभी वो आदमी पूछता है, कैसे? दोही कहती है, हम यहाँ तुम्हें छोड़कर जाएंगे, जब कल सुबह बैंक ओपन हो जाएगा तब तुम्हें रेड हैंड पकड़ेंगे, तब तुम्हारा फेस न्यूज़ में आ जाएगा। तभी जंग कहता है, तो हम तुम्हें कल न्यूज़ में देखेंगे, कहकर चुटकी बजाने वाला होता है। तभी वो आदमी, मेरे साथ ऐसा मत करो, तुम लोग क्या कहोगे उसे मैं करूँगा कहता है। इसके बाद जंग और दोही वहाँ से जाने लगते हैं। तभी जंग को बटलर का कॉल आता है और वो पूछता है, तुम्हारा डीमोन मैनुअल बुक कहाँ हाइड किए हो? तभी जंग और दोही बटलर का पास आते हैं। यहीं पर जंग बटलर का पीछे खड़े होकर मोबाइल में उसे बात करने लगता है। जब बटलर पीछे मुड़ता है तब वो जंग को देखकर डर जाता है। तभी जंग बुक रखे हुए जगह को दिखाने लगता है, लेकिन वह बुक को ना देखकर जंग परेशान होता है। यहीं पर बटलर और जंग झगड़ने लगते हैं। तभी दोही जंग का एक बुक को देखती है, जहाँ पर वो जंग का अलग टाइम का फोटो को देखकर हंसने लगती है। तभी जंग उसके हाथ से बुक को लेने लगता है। तभी दोही जंग का अलग अलग टाइम का डिफरेंट नेम के बारे में बताकर मजाक उड़ाने लगती है और वो नेक्स्ट टाइम के लिए नाम सजेस्ट करने लगती है। इसके बाद वो बुक के बारे में पूछती है ताकि वो भी उस बुक को ढूंढने में मदद कर सके। बटलर उसे बुक के बारे में बता देता है। तभी दोही कहती है, तुम उस बुक के बारे में बात कर रहे हो जिसके लिए जंग बहुत प्रोटेक्टिव है। मैंने सोची थी कि वो डायरी होगा। और वो पूछने लगती है, उसमें क्या है? बटलर कहता है, उस बुक में डीमोन का पावर्स कैसे यूज़ कर सकते हैं इसके बारे में लिखा है और वो डीमोन का लिमिटेशन के बारे में बताने ही वाला होता है, लेकिन जंग उसे चुप करवा देता है। इनके ये सब बातों को किलर्स उस वॉइस रिकॉर्डर से सुन रहे होते हैं और वो उस बुक को खोलकर डीमोन का लिमिटेशन के बारे में पढ़ने लगते हैं। फिर हम जंग और दोही को देखते हैं। यहाँ पर जंग सेक्युन के ऊपर मुझे शक है कहने लगता है, क्योंकि वो मुझसे पूछ रहा था कि क्या मैं वैम्पायर हूँ। तभी दोही कहती है, लेकिन सेक्युन ऐसा पर्सन नहीं है। जंग पूछता है, तुम क्यों सेक्युन को इतना ट्रस्ट करती हो? इसके बाद वो लोग गायंग की रिहर्सल देखने के लिए जाते हैं। जब गायंग परफॉर्मेंस करने लगती है तभी जंग को उसका ड्रीम्स का याद आ जाता है और वो उसे सोचते ही रह जाता है।
तभी गायंग उसके पास आकर तुम क्या सोच रहे हो कहकर पूछने लगती है। जंग वहां से जाने लगता है। यहीं पर दोही गायंग का तारीफ करने लगती है, लेकिन गायंग दोही को इग्नोर कर कर जाने लगती है। फिर हम जंग को देखते हैं जो बाहर एक पेंटिंग को देख रहा होता है। तभी वहाँ बटलर आकर आप क्यों बाहर आए हो, इसके वजह से गायंग कितनी सैड हो रही है। तभी जंग कहता है क्योंकि वो परफॉर्मेंस मेरा ड्रीम में आया था, वैसा ही है। जब मैं ह्यूमन था तब एक लड़की मेरे सामने ऐसे ही डांस कर रही थी। इसके बाद जंग दोही से मैं तुम्हें ऑफिस छोड़ता हूँ कहकर उसके हाथ को पकड़ता है, लेकिन उसका पावर वर्क नहीं होता है। तभी वहाँ वही गुंडे लोग आते हैं जिसे जंग ने पहली बार मारा था। यहीं पर वो बहुत सारे लोगों के साथ आ चुका होता है। उन्हें देखकर जंग दो ही से भागने के लिए कहता है। जब वो दोनों वहां से भागने ही वाले होते हैं तभी वो लोग जंग के सामने नीचे बैठकर क्या आप हमारा बॉस बन सकते हो कहकर पूछने लगते हैं। तभी जंग उनसे बचने के लिए ये तो अच्छा आइडिया है कहकर दोही के साथ जाने लगता है। तभी वो लोग भी उनके पीछे आने लगते हैं। तभी जंग उन्हें मेरे पीछे मत आओ कहता है। फिर हम वही मिस्टीरियस पर्सन को देखते हैं जिसे वो किलर को डीमोन बुक और वॉइस रिकॉर्डर को दे चुका होता है। यहीं पर उसे पता चल जाता है कि जंग डीमोन है और वो उस दिन का जंग का फाइटिंग सीन को देखता है जो आधे में कट हो चुका होता है। फिर हम उस किलर को देखते हैं जो उस मिस्टीरियस पर्सन को मैसेज कर कर क्या आपको पता चला है क्या जंग एक डीमोन है। तभी मिस्टीरियस पर्सन कहता है अब वो एक नॉर्मल पर्सन है तो तुम उसे मारकर तुम डेविल बन सकते हो। इसे सुनकर वो किलर खुश हो जाता है। इसके बाद वो किलर अपने चेहरे का लुक चेंज कर कर जाने लगता है और वो एक रूम में जाकर साइको के जैसे डांस कर रहा होता है। फिर हम जंग और दोही को देखते हैं जो घर में होते हैं। यहीं पर जंग दोही से मुझे बाहर जाना है कहता है और वो वहाँ से जाने वाला होता है। तभी दोही तुम कब आओगे, वैसे मैं इसीलिए पूछ रही हूँ क्योंकि पिछले बार भी तुम घर छोड़कर गए थे। तभी जंग मैं जल्दी आता हूँ कहकर वहाँ से मुस्कुराते हुए जाता है। जंग के जाने के बाद दोही जंग के लिए केक प्रिपेयर कर रही होती है। तभी डोर बेल बजता है। जब दोही डोर को ओपन करती है तब वो पुलिस को देखती है। तभी पुलिस बताते हैं आपको चेयरवुमन जू की मर्डर केस में हम अरेस्ट करने के लिए आए हैं, कहकर उसे ले जाने लगते हैं। फिर हम वही लेडी को देखते हैं जो जंग से अजीब बात कर रही थी, जो अपने आप से कोई फ्यूचर को चेंज नहीं कर सकता है, कहकर जा रही होती है। दूसरी तरफ सुकमिन और सेरा ये न्यूज़ को देख रहे होते हैं। फिर हम दो क्यू को देखते हैं जिसे मैसेज आता है कि मोनेस्टर हंट शुरू हुआ है। दूसरी तरफ हम जंग को देखते हैं जो गायंग का परफॉर्मेंस देख रहा होता है। तभी उसे शिन का कॉल आती है और वो जंग से दो ही अरेस्ट हो चुकी है कहती है। इसे सुनकर जंग प्रोग्राम को आधे से छोड़कर दोही को देखने के लिए जाता है। तभी आगे से वो किलर आकर जंग को चाकू से मारता है। यहीं पर जंग नीचे गिर जाता है। यहीं पर जंग दोही का नाम को पुकारने लगता है। दूसरी तरफ दोही भी परेशान होकर उस टैटू को देख रही होती है।